ये जो शोशा छोड़ा गया ये बहुत अच्छी बात है हमें झंझोड़ने के लिए। मैंने इसको बड़ा डीपली देखा है। इसका हाल वो नॉर्थ साउथ इकोनॉमिक कॉरिडोर वाला होना है भाई। Pakistan के जो इकोनॉमिक सिचुएशन है ना या पॉलिटिकल सिचुएशन है वो है, ठीक है ना, वो एक ट्रुथ है, एक रियलिटी है। मुझे ऐसा लगता है कि ये जो बाइडन के और मोदी के इलेक्शन जीतने से या सियासत से बढ़ के और कोई बात। भाई चाइना एक ऐसा मुल्क है जिसकी एक एक कंपनी का जो कैपिटल है वो आपकी इकॉनमी से बड़ा है। फ्यूचर का नक्शा ये है कि सी पैक के साथ एक कनेक्ट होना पड़ेगा, otherwise there is no economic corridor. European so called मुल्क जो हैं जहाँ की सारी फैक्ट्रियां इवन सोलर की भी, आप देखो तो सही आपकी टेबल पे किसकी चीज़ें पड़ी हुई हैं, क्या india की पड़ी हुई है? मुझे मेरी टेबल पे एक प्रोडक्ट भी india के दिखा दो। तो फिर ये क्या है? ये एक पानी का बुलबुला है।
हमारे साथ आज मौजूद हैं बाकर बिलाल साहब, सी पैक एक्सपर्ट हैं। बाकर बिलाल साहब, ये बताइएगा कि सी पैक पे आपने बहुत ज़्यादा व्लॉग्स किए हैं, मगर जो India Middle East Europe economic corridor है, इसने तो सी पैक को उड़ा के रख दिया, तो सी पैक की अहमियत तो ख़त्म हो गई। आप कैसे देखते हैं सी पैक को?
अच्छा, आप ना imec का जिक्र कर रहे हैं।
जी जी जी।
ये imec तो फिर india ने तो अपना नाम भारत कर दिया है, तो imec तो नहीं, ये बी मैक हो गया। देखें, india ने एक पहले भी शोशा छेड़ा था। आपको पता है सी पैक जिन लोगों की आंख में खटकता है उसमें सबसे पहला नंबर जो है ना वो india का है। अगर हमारा जो gwadar cpec चैनल है उस पर मेरे व्लॉग देखें तो मुझे सबसे ज़्यादा इन्होंने ऐसी ऐसी गालियाँ दी हैं वहाँ पे कि मैं हंस देता था। और अभी भी जब ये g20 में ये सारा इतना बड़ा, ये जैसे वो नहीं होता पानी का बुलबुला, उस तरह से इन्होंने, आपको याद होगा, एक एनसेक भी बनाया था, नॉर्थ साउथ इकोनॉमिक कॉरिडोर, जो ईरान के साथ मिलके और ये सारी गेम्स चली थी, और उसके ऊपर भी बहुत बड़ी मीडिया हाइप आई थी।
ईरान के साथ फ्लॉप हो गया।
देखें, किसी भी इकोनॉमिक कॉरिडोर के जो दो तीन मकासद होते हैं ना, ज़रा उसको समझें। पहला मकसद ये होता है कि लॉजिस्टिक्स या उसका जो फासला है, आपकी प्रोडक्ट जो बना रहे हो वो फासला कम से कम किया जाए। तो ये पहला सवाल है कि क्या ये कम से कम फासला है। दूसरा मकसद ये होता है कि आपकी जो इनपुट है, जो आप रॉ मटेरियल है आपका, वो किस मुल्क में, जिस मुल्क में सस्ता होता है उसके लिए वो इकोनॉमिक कॉरिडोर एक जो है ना सपोर्टिंग रोल प्ले करे। तो क्या india का रॉ मटेरियल चाइना से सस्ता है, ये सोचना पड़ेगा। तीसरा ये होता है कि जो मुल्क आपस में कनेक्ट कर रहे हैं उनकी आपस में रिलेशंस किस तरह के हैं, या वो किस तरह से, ये मैं आपको बड़ी एक अहम लाइन, मुझे कल किसी दोस्त कोई कह रहा था कि ये डूबती तैरती कॉरिडोर जो है, ये शायद मोदी को या जो बाइडन को इलेक्शन तो जिता सकती है, इसकी कोई प्रैक्टिकल एग्जीक्यूशन नहीं है।
लेकिन बाकी सब ये बाईलेटरल जब ट्रेड होगा, इसमें जर्मनी, फ्रांस, यूएस और दीगर कंट्रीज़ होंगी, उनकी प्रोडक्ट्स भी तो आएंगी, खाम माल आएगा, खाम माल जाएगा, प्रोडक्ट एक्सपोर्ट होगी, इंपोर्ट होगी, तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनेगा और लॉजिस्टिक्स भी ट्रांसफ़र होंगी।
देखें, ये एक पुराना दर्द था जिसका india ने अपना इजहार किया। हर g20 में बहुत से एमओयूज होते हैं, बहुत सी डिस्कशंस होती हैं। ये ऐसे ही फोरम्स हैं ना जिसमें एक नई राहें तलाश की जाती हैं, नई डिस्कशंस होती हैं। अगर आप cpec को imec के साथ या एनसेक के साथ मिलाएंगे तो मुझे बताएं ना cpec क्या है? cpec तो बड़ा सीधा सीधा एक रोड नेटवर्क है, और अब तो चाइना ने तीन रस्ते तलाश किए हैं। एक cpec आपका जो शाहराह रेशम के साथ आपने जिस तरह से आपका एम वन इस्लामाबाद है, एम टू फैसलाबाद, फिर M three Multan, Multan to DG Khan, DG Khan to Ratodero, Ratodero to Gwadar. तो ये तो बड़ा सिंपल सा एक रूट है जिसमें आपके कंटेनर ने ट्रैवल करना है। और किस मुल्क से ट्रैवल करना है? जिस मुल्क की इनपुट भी सस्ती, जिस मुल्क ने पूरी दुनिया जो, जो मुल्क पूरी दुनिया की फैक्ट्री है चाइना, तो वो जो चाइना का जो india का दर्द है ना, वो दर्द हम समझ सकते हैं। और उस दर्द को लेके वो कभी एनसेक लॉन्च करता है, वो बुरी तरह से पिटा, बुरी तरह से फ्लॉप हुआ है। और जिस तरह से उसने ईरान को कैप्चर करने की कोशिश की, चाबहार को कैप्चर करने की कोशिश की, तो दूसरी तरफ आप समझें चाइना जो आलमगीर मंसूबा दे रहा है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का, जिसको बी आर आई कहते हैं या ओबोर कहते हैं, वन बेल्ट वन रोड, उसके असल में ये मुतबादल तलाश कर रहे हैं। और अगर आप समझें थोड़ा सा तो किस तरह से आप लेके जाएंगे अपना कार्गो? क्या india से आप पहले दुबई, दुबई में आप, दुबई आपको पता है डीप सी पोर्ट नहीं है, आप जहाज़ बहुत पीछे खड़ा करते हैं मदरशिप, और वहाँ से लोडिंग अनलोडिंग का आपको पता खर्चा होता है।
india से दुबई, दुबई से जी जी
उसके बाद आप वहाँ से फिर कार्गो को बाई रेल लेके जाएंगे, कहाँ पे लेके जाएंगे?
फिर का ट्रेन बाय ट्रेन मुख्तलिफ कंट्रीज़ में सऊदीया लेके जाएंगे, फिर तुर्की, इसराइल, तुर्की, फिर जर्मनी, फ्रांस,
सऊदीया लेके जाएंगे, सऊदीया से फिर वो इसराइल जाएगा, इसराइल जाके फिर वो पोर्ट पे जाएगा, फिर वो डूबेगा, फिर तैरेगा, फिर जर्मनी और फिर फ्रांस। खुदा का नाम लो, अल्लाह के बंदो। जो इकोनॉमिक कॉरिडोर होते हैं ना, वो इकोनॉमिक कॉरिडोर किसी वायबिलिटी पे बनाए जाते हैं, ठीक है, ये सिर्फ मीडिया हाइप पे नहीं बनाए जाते। और फिर मुझे बताएं ना, ये imec का नाम लिया जा रहा है, दूसरी तरफ cpec के ऊपर कितना काम हो चुका है भाई, मोर देन एटी परसेंट। और चाइना ने सिर्फ cpec को रोड तक महदूद नहीं किया है। जो जो ग्वादर एयरपोर्ट बन रहा है ना, वो इस रीजन का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है।
इंडस्ट्रियल यूनिट्स हैं साथ, इंडस्ट्रियल जोन बन रहे हैं।
सिर्फ आप ग्वादर में तो आप सोचेंगे कि वहां पे तो इतनी ट्रैफिक ही नहीं है, लोगों ने इतना जहाज़ों में आना जाना नहीं। नहीं भाई, वो आपके कार्गो के लिए बन रहा है।
आपका कार्गो अगर आपका बाई रोड चोक होता है बाई एयर ले जाएंगे, बाई एयर चोक होता है बाई सी ले जाएंगे। अब मुझे बताएं, जो आबनाए हुर्मुज़ है उसका कोई मुतबादल आप ज़रा खोलें तो सही, समंदर को तो देख लो अल्लाह के बंदो, ठीक है। देखें Pakistan के बगैर, वो मुझे याद आ रहा है मौलाना बरकत अली लुधियानवी, उन्होंने बहुत साल पहले कह दिया था कि Pakistan की हाँ में दुनिया के हाँ के फैसले होंगे, लोग हमारा मजाक उड़ाते हैं, लेकिन हम जिस स्ट्रेटजिक लोकेशन पे हैं उसको चाइना समझ चुका है, मोदी और जो बाइडन नहीं समझ रहा।
लेकिन बाकी सब ये सारी बातें आपकी दुरुस्त हैं, लेकिन इम्पोर्टेंट फैक्टर ये है कि मोदी की ख़ारजा पॉलिसी, उनकी इकनॉमिक पॉलिसीज़ पूरी दुनिया में उसकी तारीफ़ की जा रही है। इस वक्त जो g20 अजलास हुआ है उसमें बारह एग्रीमेंट हुए हैं, जिसमें सऊदीया के साथ एम्प्लॉयमेंट का भी एग्रीमेंट है, तुर्की से ड्रोन लेने का एग्रीमेंट है, इसके अलावा बरतानिया के साथ फ्री ट्रेड टैक्स जोन भी है। तो Pakistan कहाँ है?
अच्छा, हमारे दोस्तों को ये समझना पड़ेगा कि हम कहते हैं कि अगर कोई एक मुल्क का शहज़ादा या एक मुल्क का कोई सदर, हमारा बरादर इस्लामिक ममालिक हैं, वो किसी और ऐसे मुल्क में जा रहा है तो हमें ऐसा महसूस होता है जैसे एक वो जो एक पर्सनल सी ग्रज निकाल रहे हैं। भाई ऐसा नहीं है, हर मुल्क के अपने मफादात होते हैं। अगर india की लेबर स्किल्ड है, अगर उन्होंने तालीम के ऊपर फोकस किया तो भाई हम भी देना, हम भी फोकस करें। हाँ, अल्लाह ताला ने हमें एक स्ट्रेटजिक लोकेशन पे रखा है जो ब्लेसिंग है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये जो g20 में काम हुआ है, ये जो मीडिया हाइप क्रिएट हुई है, ये जो पानी का बुलबुला क्रिएट हुआ है, इससे जो हमारे अरबाब इख्तियार हैं उनको इसने झंझोड़ा है कि भाई आपके पास तो सब कुछ तैयार पड़ा हुआ है। ये जो कंपटीशन होता है ना, ये कंपटीशन आप किसी घर में ले लें, किसी क्लासरूम में ले लें, किसी मुल्क में ले लें, किसी रीजन में ले लें, ये बहुत ज़रूरी होता है। और ये अल्लाह का शुक्र है ये कंपटीशन क्रिएट हुआ है। हमें पता है, अगर आप किसी भी एक्सपर्ट से बात करें ना, जो रीजनल कनेक्टिविटी का एक्सपर्ट हो, जो जो इकोनॉमिक कॉरिडोर्स के एक्सपर्ट हैं, वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि भाईजान आप इसको किस तनाज़र में देख रहे हैं ना, ये तो बताएं। क्या ये शॉर्टेस्ट रूट है? नहीं। क्या ये एक सीधा सीधा cpec की तरह रास्ता है एक कंटेनर को दूसरी जगह पहुंचाने का? नहीं। क्या ये एक मुल्क का और दूसरे मुल्क के साथ एक कनेक्टिविटी है? नहीं। तो फिर ये क्या है? ये एक पानी का बुलबुला है, ठीक है।
लेकिन इसमें अगर हम देखें तो बाकी सब रीअलाइनमेंट जो दुनिया की हो रही है, एक ब्लॉक हम सुन रहे थे Pakistan, चाइना, रूस, ये मिलके एक ब्लॉक बना रहे हैं। अब उसके मुतबादल जो ब्लॉक ये सामने आ रहा है, अगर कॉरिडोर को हम ब्लॉक में देखें, india, इसराइल, यूएस, यूरोप, ये पूरा एक ब्लॉक बन रहा है। तो इस ब्लॉक से तो Pakistan आउट हो गया पूरी गेम से, इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में, इंटरनेशनल बिजनेस में उनकी मोनोपोली होगी और हम तो आउट हो जाएंगे पूरी गेम से।
अच्छा, ये तो बहुत अच्छा है, अल्लाह का, ये तो आप अल्लाह का शुक्र अदा करें कि आप लोगों को एक ब्लॉक सीधा सीधा नज़र आ रहा है। आपका दो बेड़ियों के ऊपर पाँव रखने का जो मामला रहा है, जिसने आपको हमेशा स्लो रखा, ठीक है, उससे आप निकल रहे हो। आप अगर दूसरे ब्लॉक की बात कर रहे हो तो फिर उसमें रशिया है, उसमें सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं, उसमें चाइना है। मुझे बताओ नेक्स्ट फ्यूल क्या है? लिथियम आयन फॉस्फेट, लिथियम। मुझे इस पूरे रीजन में बताओ। आप गल्फ, हमारे इस्लामिक मुल्क हैं, ब्रदर इस्लामिक मुल्क हैं, मुझे india से लेके गल्फ तक और वो सीधा यूरोप तक मुझे बताओ, आपके सारे मिनरल्स, आपकी सारी धातें, आपका सारा नेक्स्ट फ्यूल जो है वो तो इधर पड़ा हुआ है सेंट्रल एशिया में।
हम्म। ऐसे ही
और ये आप याद रखें, आप अफगानिस्तान को मत भूलें, आप पूरे सेंट्रल एशियन कंट्रीज को मत भूलें, आप रशिया को मत भूलें, आप चाइना को मत भूलें। आप देखो तो सही आपकी टेबल पे किसकी चीजें पड़ी हुई हैं, क्या india की पड़ी हुई हैं? मुझे मेरी टेबल पे एक प्रोडक्ट भी india की दिखा दो, या इस इकोनॉमिक कॉरिडोर में जिसकी ये बात कर रहे हैं इसमें से किसी एक मुल्क की प्रोडक्ट दिखाओ। आप अमेरिका से लेके यूरोप तक आप ट्रेवल करो, वहां से आप देखो उनकी टेबल्स पे किन की चीजें पड़ी हुई हैं, वो किन की चीजें इस्तेमाल कर रहे हैं। भाई चाइना, आप india जो चाइना बनने के ख्वाब देख रहे हैं ना, ये ख्वाब तो हो सकता है, इसमें हकीकतों के लिए अगर ये सही तरह से और मोदी जैसे फाशिस्ट लोगों को साइड पे करके, ठीक है, उसका एक जो दूसरे वाला एस्पेक्ट है वो मीडिया ने मीडिया ने छुपाया हुआ है, लेकिन मीडिया ने कुछ दिखा दिया जहां पे ये g20 कॉन्फ्रेंस हो रही थी उसमें कितना बाद में एक बारिश को नहीं वो, और दूसरा ये है कि ग्रीन कपड़ों के पीछे क्या झलक रहा था वो भी मीडिया ने दिखाया।
पानी और अच्छा, बाकी सब ये बातें तो ठीक हैं। आप देखें कि जब भी कोई इस तरह का एग्रीमेंट होता है, देखा जाता है उस पर वर्ल्ड लीडर्स का रिएक्शन क्या आया। यूएस प्रेसिडेंट ने इसको बड़ा खुश आइंद मुआहिदा और दुनिया में तरक्की का एक नया दौर करार दिया है। तो इसके बावजूद भी आप समझते हैं कि बरतानिया, यूएस, पूरा यूरोप इसको बैक कर रहा है, तो फिर भी ये कामयाब नहीं होगा?
देखें, जिस दिन मैं ये समझूंगा ना कि उनकी टेबलों पे चाइना की प्रोडक्ट्स हट के india की पड़ी हुई हैं, उस दिन मैं समझूंगा ये कामयाब हो गए। भाई इकोनॉमिक कॉरिडोर किस मकसद के लिए इस्तेमाल करना है?
लेकिन इसको बिजनेस कॉन्टेक्स्ट में देखें, बिजनेस के कॉन्टेक्स्ट में देखें, आप इसको कॉरिडोर ना समझें सिर्फ।
इकोनॉमिक कॉरिडोर में मैं मुझे आप ये बताएं, मुझे ये बताएं कि इकोनॉमिक कॉरिडोर में आपने क्या बंदे एक्सपोर्ट करने हैं?
इकोनॉमिक ग्रोथ है, सर्कुलेशन ऑफ मनी है, सर्कुलेशन ऑफ प्रोडक्ट्स है, दोनों साइड से बोथ ट्रेड है, बाइलेटरल ट्रेड है।
नहीं, बहुत देखें, आपने क्या बंदे एक्सपोर्ट करने हैं इकोनॉमिक कॉरिडोर में? इकोनॉमिक कॉरिडोर में आपने अपनी प्रोडक्ट को लोएस्ट चीप रेट के ऊपर दुनिया में फैलाना है। अल्लाह के बंदों पहले प्रोडक्ट पैदा करो। देखें, india जो है वो ह्यूमन रिसोर्स पैदा करने की एक अच्छी फैक्ट्री तो साबित हो सकता है और हुआ भी है, लेकिन अच्छी प्रोडक्ट की तरफ आना और चाइना के साथ उस कंपटीशन में आना और चाइना से अच्छी प्रोडक्ट क्रिएट करना, मैं आप देखें ना, मैक्सिको की सारी फैक्ट्रियां कहाँ शिफ्ट हुई हैं? चाइना में।
आपकी यूएसए की सारी फैक्ट्रियां कहाँ शिफ्ट हुई हैं? चाइना में। आपकी जर्मनी की सारी फैक्ट्री, इवन सोलर जिसमें उसका बहुत बड़ा नाम था, उसकी प्रोडक्शन कहाँ पे है? चाइना में। तो बात को समझें, इकोनॉमिक कॉरिडोर को लेके बहुत सी चीज़ों में india ने बहुत तरक्की की, हम मानते हैं, ठीक है, उनकी एक बहुत बड़ी आबादी है, आबादी बहुत बड़ी स्ट्रेंथ होती है, लेकिन Pakistan की भी 65% यूथ है, ये भी बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है।
बाकिर साहब, आपको बेहतर पता होगा कि जितने भी आई टेक यानी कि आईटी की इंडस्ट्री है, उसमें जितने भी सीईओज हैं मल्टीनेशनल कंपनीज के, सब इंडियन हैं। जितने भी बड़ी एक अरब के करीब, चौबीस करोड़।
india की आबादी कितनी है? आपकी आबादी कितनी है? तो आप, हमें दुख नहीं होना चाहिए। एक अरब में से चंद लोग अच्छे जो ज़हन है उनको उनको ग्रोथ देना और उनको उस लेवल पे ले जाना उनकी इंस्टीट्यूशन की स्ट्रेंथ है। लेकिन उसको अगर आप ये बनाएं कि आपने उस तरह का इकोनॉमिक कॉरिडोर भी बना देना है जिस तरह का चाइना एक आलमगीर मंसूबा बना रहा है, तो ये नहीं हो सकता। ये देखें, जो कंपटीशन होता है ना, जो मुकाबला होता है, मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल ये जो शोशा छोड़ा गया ये बहुत अच्छी बात है हमें झंझोड़ने के लिए, और हमें जितना प्रोएक्टिव होकर cpec पे काम करना चाहिए था हमने शायद नहीं किया, लेकिन इस बात ने हमें झंझोड़ा भी है।
india चांद पे भी पहुंच गया पिछले दिनों,
तो मैं ये समझता हूँ कि वो जो कह रहे हैं ना कि जो वो स्विस कनाल के ज़रिए एक्सपोर्ट होती थी चाइना की, वो अठारह दिन पहले इक्कीस दिन में होती थी, अब अठारह दिन में हो जाएगी।
इक्कीस दिन फिर अठारह दिन में ट्रेड कम हो गया।
अल्लाह के बंदो, जो आपने अपनी एक्सपोर्ट्स को डुबोना है और फिर तैरना है और फिर ट्रेन और फिर वो, उसका आपने लोडिंग अनलोडिंग का काउंट किया नहीं किया? मैंने इसको बड़ा डीपली देखा है, इसका हाल वो नॉर्थ साउथ इकोनॉमिक कॉरिडोर वाला होना है भाई।
अच्छा बाकिर साहब, एक और भी इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हम india को क्रिटिसाइज़ तो करते हैं, india जिस वक्त चांद पे कदम रख रहा है और वहाँ पे अपने मिशन स्टार्ट कर रहा है और दुनिया में ई कॉमर्स में बाकी चीज़ों में इन्वेस्टमेंट कर रहा है, Pakistan उस वक्त उसकी जो नेशनल एयरलाइन है पीआईए, दो दिन के बाद उसका फ़्लाइट ऑपरेशन बंद होने जा रहा है, क्योंकि 20 बिलियन का उनको खसारा है और उनके पास अब फ्यूल के लिए पैसे नहीं हैं। तो आप नहीं समझते कि हमारे जो पॉलिसी साज हैं उनकी नाकस प्लानिंग, मनसूबाबंदी, लॉन्ग टर्म रोड मैप ना होने की वजह से क्राइसिस आ रहा है?
अच्छा, एक तो आप ना ए, एक बात को समझें, Pakistan के जो इकोनॉमिक सिचुएशन है ना या पॉलिटिकल सिचुएशन है वो है, ठीक है ना, वो एक ट्रुथ है, एक रियलिटी है, और इकोनॉमिक सिचुएशन Pakistan की पॉलिटिकल सिचुएशन से जुड़ी हुई है। लेकिन क्या cpec,
लेकिन ये हमारा वीक पॉइंट है, ये हमारा वीक पॉइंट है ना, और दुश्मन का ये पॉजिटिव पॉइंट है कि वो एट ए टाइम g20 का अजलास कर रहे हैं, वो इकोनॉमिक पॉलिसियाँ बना रहे हैं, जबकि हम अपनी एयरलाइन भी हमारी बंद हो रही है, हमारे अदारे बंद हो रहे हैं, रेलवे तबाह है, स्टील मिल तबाह है।
अच्छा नहीं, देखिए मैं आपको एक बात समझा रहा हूँ कि Pakistan का एक इकोनॉमिक जो और पॉलिटिकल जो हमारा क्राइसिस है ना, वो एक अलग हकीकत है, ठीक है ना।
अलग नहीं है ना बाकिर साहब, एक चीज़ इंटरकनेक्टिविटी है, आपकी नेशनल ग्रोथ से लिंक है वो।
मैं सुने सुने ना, सुने सुने, देखें Pakistan का जो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक क्राइसिस है ना, इसको तो सब देख रहे हैं ना, हम हम भी देख रहे हैं, लेकिन दुनिया भी देख रही है, वो भी देख रहे हैं, लेकिन क्या ये सारा जो हमारे इकोनॉमिक और पॉलिटिकल जो क्राइसिस है, ये क्या चाइना को भी हिट कर जाएगा?
पूरी दुनिया भी देख रही है, g20 वाले भी देख रहे हैं।
ओ भाई, चाइना एक ऐसा मुल्क है जिसकी एक एक कंपनी का जो ग्रोथ है और एक एक कंपनी का जो कैपिटल है वो आपकी इकॉनमी से बड़ा है।
लेकिन बाकी साहब ये आपका पॉइंट ठीक है, लेकिन मसला ये है कि Pakistan को उसका क्या बेनिफिट है। उसकी रीज़न ये है कि वो तो हमें कर्ज दे रहा है, उल्टा हमारे ऊपर कर्ज चढ़ रहा है, उसका हमने सूद देना है। अभी हमने ऑरेंज लाइन ट्रेन का और ये बाकी सारे मंसूबे जितने भी हैं उसका कर्ज रीशेड्यूल करवाया है
अच्छा, मैं आपको बड़ा सिंपल सा बता देता हूँ, ये बताना नहीं चाहिए लेकिन मैं ये बताता हूँ कि क्या आपके जो बिजली के बिल बढ़ रहे हैं और आपके जो लोगों के ऊपर टैक्सेस लगाए जा रहे हैं, वो डिक्टेशन चाइना से आती है या आईएमएफ से आती है?
आईएमएफ से।
तो फिर आपकी जो ज़हनों में ये डाला गया है ना, प्रोपेगेंडा किया गया है कि जो सीपैक है ये आपको डेट ट्रैप की तरफ ले जाएगा और आपको कर्जों में जकड़ देगा और आपको, भाई सीपैक वो विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी है जो आपके घरों में बैठे हुए जवान बच्चों को काम पे लगाएगी। आपकी 65% यूथ, ये बहुत बड़ा रॉ मटेरियल इसलिए चाइना का साबित हो सकती है कि चाइना में इस वक्त जो लेबर रेट है वो बहुत ऊपर चला गया है। और यस, यहाँ पे आके मैं ये बात करता हूँ कि india की जितनी बड़ी आबादी है, उनके पास जो लेबर, उनका जो आ, आ, लेबर रेट है उसके ऊपर तो वो कोई टफ टाइम देने की सलाहियत रखते हैं या शायद वो उसके ऊपर काम कर रहे हों। लेकिन अगर आप इकोनॉमिक कॉरिडोर्स की बात करें तो मुझे बार बार हंसी इसलिए आ जाती है कि भाई आपने कहीं से, अगर आपने रियलिटी बेस्ड बात की हो ना, मुझे ऐसा लगता है कि ये जो बाइडन के और मोदी के इलेक्शन जीतने से या सियासत से बढ़ के और कोई बात नहीं।
अच्छा बाकी सब आखिरी सवाल, आप बार बार सी पैक का कह रहे हैं कि बड़ा बेनिफिट होगा हमारी लोकल लेबर को, हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को। मेरी कल बात हो रही थी ग्वादर में कुछ दोस्तों से, हमारे क्लास फेलोज़ हैं, वो बता रहे थे कि हमारे यहाँ पे बड़ा अनरेस्ट है, लोग ये समझ रहे हैं कि चाइना ने यहाँ पे आके कब्ज़ा कर लिया है, चालीस साल के लिए gwadar port हमने चाइना को दे दिया है, सारे इंजीनियर्स उनके हैं, उनकी सारी मैनेजमेंट है, हम यहाँ पे उनके लिए आप कह लें कि किराए के ग़ुलाम हैं या मज़दूर हैं, और ये समझ रहे हैं वो लोग।
ये वो ज़हन साजी है जो इंडियन मीडिया ने
ये मकामी लोग वहाँ पे कह रहे हैं, मैंने बात हुई है मेरी तो मैंने आपसे कहा कि
आपके मकाम, देखें ये वो ज़हन साजी है जो इंडियन मीडिया ने डाली है आपके ज़हनों में।
हम्म मेरे नहीं, मकामी लोगों के ग्वादर में मेरी बात हुई है, वो कह रहे हैं
मुझे ये बताएं, मुझे मुझे आप ये बताएं, इसका जवाब बड़ा सिंपल सा है। दुबई की जो यूएई की आबादी है लोकल्स की, वो कितने हैं और वहाँ पे जो आउटसाइडर से लोग आए हुए हैं कितने?
बहुत ज़्यादा रेशियो है, फोर्टी सिक्सटी रेशियो है, सिक्सटी फोर्टी सिक्सटी forty ratio, जी जी सिक्सटी फोर्टी रेशियो
हम आउटसाइडर आउटसाइडर ज़्यादा है ना, तो क्या उन्होंने दुबई के ऊपर कब्जा कर लिया?
अल्लाह के बंदो, आपको अगर इतना बड़ा कॉरिडोर जो है, इतना बड़ा जो इनिशिएटिव है दुनिया का, उसका आपको पायलट प्रोजेक्ट दिया गया सी पैक, आप क्या समझते हो चाइना की स्ट्रेटजीज को और चाइना की प्लानिंग को आप ये समझते हो कि वो अपने पायलट प्रोजेक्ट को फकअप कर देंगे? नो, वो अपने पायलट प्रोजेक्ट को, उसके ऊपर ना सिर्फ उनकी नज़रें हैं, बल्कि मैं बार बार कहता हूं उन्होंने तीन रूट्स पे, पहले तो वो सी पैक एक रोड नेटवर्क था ना, अब उन्होंने एयर और समंदर तीनों रूट्स के ऊपर, और ये मत भूलें कि चाइना अब अफगानिस्तान के साथ भी अपनी टाइज को बढ़ा रहा है।
हम्म।
जो ख्वाब देख रहा था इंडिया चाबहार को लेके, ईरान को लेके, उसने उसके ख्वाब चकनाचूर कर दिए हुए हैं, तो वो चाइना के पास चला गया।
वो तो अब चाइना डेवलप कर रहा है अगेन, मतलब वहाँ पे नेटवर्क का एग्रीमेंट हो गया।
तो आप रीजनल कनेक्टिविटी को देखें, आपको regional connectivity Central Asian countries जहां पे आपका फ्यूचर का सारा मादनियत पड़ा हुआ है वहां के चाहिए, या रीजनल कनेक्टिविटी आपको उन मुल्कों से चाहिए, यूरोपियन सो कॉल्ड मुल्क जो हैं जहां की सारी फैक्ट्रियां, इवन सोलर की भी मैंने मिसाल दी है, वो सारी चाइना में शिफ्ट हो गई हैं। तो भाई जब आपकी प्रोडक्शन सारी चाइना में है, आप प्रोडक्शन उधर कर रहे हैं, आपकी सारी जो टेक्नोलॉजी है सारी वो चाइना में है, तो आप सोचो कि आपको कितनी नस्लें लगेंगी सी पैक का और बी आर आई का जो है ना उसको टक्कर देने के लिए।
अच्छा, इसमें एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि चाइना सिर्फ Pakistan या इन कंट्री के साथ वर्किंग नहीं कर रहा। अभी जो बिज़नेस कॉन्फ्रेंस हुई थी सऊदी अरब में, वहाँ पे 220 अरब डॉलर के एग्रीमेंट्स हुए हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा जो एग्रीमेंट्स हैं वो चीन के साथ हैं, और ईरान और सऊदी अरब की सुलह भी चीन ने करवाई है, उनकी भी बिजनेस टाइज वो मिला रहा है। ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है इंटरनेशनल अलाइनमेंट में।
सिर्फ ये इंपॉर्टेंट फैक्टर नहीं है, आप ये देखें कि एक टाइम ज़रूर आएगा जब हमारी हमसायों की आपस में ये जो टसल है, ये आपस में जो दर्द है, जो पेट के दर्द हैं, ये ख़त्म होंगे और ये माना जाएगा कि Pakistan उस स्ट्रेटजिक लोकेशन पे है जिसके बगैर ना वो सेंट्रल एशिया जा सकते हैं, ना वो ईरान जा सकते हैं, ना वो आपके जो है ना वो उन मुल्कों को कनेक्ट कर सकते हैं जहाँ पे पूरी मादनियात पड़ी हुई हैं और जहाँ पे रियल में कनेक्ट करना चाहिए।
हम्म।
और चाइना के साथ भी आपको ये जो आपका, मैं आपको फ्यूचर का नक्शा बता देता हूँ, फ्यूचर का नक्शा ये है कि सी पैक के साथ एक कनेक्ट होना पड़ेगा, otherwise there is no economic corridor जो इनको प्रॉस्पेरिटी दे।
हम्म। बहुत शुक्रिया।
ये वीडियो socioon के तआवुन से पेश की गई है। socioon Pakistan का नेशनल सोशल मीडिया नेटवर्क है। अपना अकाउंट बनाने के लिए socioon डॉट कॉम पर जाएं या गूगल प्ले स्टोर और एप्पल ऐप स्टोर से socioon ऐप डाउनलोड करें और Pakistan का अपना सोशल मीडिया इस्तेमाल करें।